नमस्कार मा की रसोई में आपका स्वागत है मैं मुम्ता शर्म आज बनाने जा रहे हूँ नमकीन मठरी नमकीन मठरी बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए मैदा दो कप बेकिंग पावडर आधा चम्मच नमक आधा चम्मच या स्वाद अनुसार अजवायन आधा चम्मच हींग एक चोथाई चम्मच सूजी या चावल का आटा एक से दो चम्मच पानी आवशक्त अनुसार तलने हेतू तेल आवशक्त अनुसार आप सबसे पहले प्रांत में मैदा लेंगे इसमें बेकिंग पावडर हींग अजवायन नमक स्वाद अनुसार सूजी और चार से पांच चम्मच तेल डालकर आटे में मिला लेंगे अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को गुथ लेंगे आटा रोटी के आटे से थोड़ा सा सक्त बनाएंगे अब आटे पर तेल लगाएंगे ताकि पपड़ी ना बने और धक्कन या कपड़ा डालकर 15-20 मिनट के लिए धक कर रख देंगे अब धक्कन उतारेंगे और आटे को दोबारा से गुथ लेंगे अब आटे की छोटी-छोटी लोईया बनाएंगे दोनों हथेलियों से दबाते भिए ऐसे ही सभी लोईयों को बना लेंगे अब चकले बेलन पर बेल लेंगे लोई को हम ना ज्यादा मोटा और ना ज्यादा पतला बेलेंगे आप इसमें पालक, पुदीना, हरा धनिया, कसूरी मेथी बारी काटकर भी डाल सकते हैं अब फोक या नुकुली चीज से मठरियों में हलका सा दबाएंगे ताकि मठरियां फूलेना अब गैस जलाएंगे और कढ़ाई में तेल डाल कर गरम करेंगे अब इसमें मठरियों को डालेंगे और अलट पलट कर मध्यम आज पर हलके सुनहादे रंका होने तक तल लेंगे अब प्लेट में टीशू पेपर डालकर मठरियों को निकाल लेंगे और एट कटोड़े में निकालकर गरम गरम चाय कोफी या कॉल्डरिंग के साथ परोसेंगे आप इनको 15-20 दिन के लिए बना कर रख सकते हैं और जब आपका मंचा है तब आप इनका सेवन कर सकते हैं हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में बताएं और यदि आपका कोई सवाल है तो उसको भी आप पूछ सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल की सदस्चता आवश्ये लें यानि की सब्सक्राइब करें इस वीडि को आप हमारी बैवसाई मा की रसोई टोटनेट पर भी पढ़ सकते हैं तो फिर मिलते हैं एक और नए वेंजन के साथ धन्यवाद